नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Mukul Choudhary and welcome to Wise Stock Research. So traders, ये है हमारा वीकली एनालिसिस जहां पर मैं nifty, banknifty एंड कुछ ब्रेकआउट स्टॉक्स के बारे में बात करने वाला हूं। तो इस वीक में कुछ चेंज है और वो ये है कि इस वीक में है बजट, जो कि है ट्वेंटी थर्ड को, और एक ट्वेंटी फोर्थ को इवेंट है, वो है ये guys. I been invited as a speaker on markets league, तो मैं इसके बारे में बात करने वाला हूँ। यहाँ पर एक चेंज होने वाला है, यहाँ पर मैं डायरेक्शनल trading ऐड होगी मेरी, तो मैं उसके बारे में बात करूँगा, ब्रेकआउट स्टॉक्स कैसे सेलेक्ट करने हैं, दिस एंड दैट, तो ये सब वहाँ होने वाला है। तो मेक श्योर आप यहाँ पर आइए। यहाँ पर एंट्री फ्री है आपकी, मे बी आई गेस एक प्लेटफॉर्म चार्ज है आपका, तो आप वो जाके पे कर देना। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं, इस पर रिकॉर्डिंग भी मिलेगी आपको, तो मेक श्योर आप इसमें आएँ। ओके, सो नाउ अब एक काम करते हैं हम लोग, सबसे पहली चीज़ nifty से शुरू करते हैं एंड लेट्स अंडरस्टैंड कि हो क्या रहा है। तो सबसे पहले डेली चार्ट पे आते हैं। तो डेली चार्ट पे आप देख सकते हैं यार, एक बेरिश एनगल्फिंग पैटर्न बना है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे इधर एक इनसाइड द प्रीवियस रेंज है, बट हाँ यहाँ ब्रेक हुआ है, बट यहाँ क्लीन बेरिश एनगल्फिंग पैटर्न है। लास्ट टाइम ये कब हुआ था? लास्ट टाइम ये अभी बस थोड़े दिन पहले ही हुआ था, ओके, टेंथ जुलाई को। बट क्या मार्केट ने उसके बाद फॉल दिया? नहीं, एकदम से ऊपर भाग गई। अभी तक यही हो रहा है, जब भी प्राइस में एक रेड बार बनते हैं, कुछ बनते हैं, तो नीचे कोई फॉलो थ्रू नहीं आता। बट इसका मतलब नहीं है अब नहीं आएगा या कुछ है, एक करेक्शन हो सकता है, दैट इज प्रीटी नॉर्मल। और अगर जो हमारे स्टॉक्स हैं, जो ब्रेकआउट स्टॉक्स हम सेलेक्ट कर रहे हैं या फिर जिन्होंने मल्टी ईयर ब्रेकआउट दिए हैं, उनमें हमें एक अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, मे बी एक पुल बैक मिल सकता है। तो ये जो फॉल आते हैं ना, इससे डरना नहीं होता, इसमें अपॉर्चुनिटी ढूंढनी होती है। ओके, जब तक प्राइस अपना मूव ना दे, आप दिमाग में उस मूव को इमेजिन मत करो। ये स्टेप नंबर वन है for trading and peaceful investing. Okay, और स्विंग trading की भी बात कर रहा हूँ। आधे लोग इसलिए नहीं कर पाते हैं बिकॉज दिमाग में कुछ और चीज़ चल रही होती है, पहले से इमेजिन कर लेते हैं, बेरिश एनगल्फिंग पढ़ लिया, अब टारगेट यहाँ तक, यहाँ तक, यहाँ तक इमेजिन कर लिया। ओके, बारह हज़ार तक के टारगेट आ गए हैं लोगों के दिमाग में, तो कभी घुस ही नहीं पाते मार्केट में। तो घबराना बंद करो, मार्केट को दिखाने दो उसको क्या करना है। ओके, तो अभी तक पॉइंट नंबर वन क्लियर कर लेते हैं कि जब भी रेड बार्स बनते हैं कोई फॉलो थ्रू नीचे नहीं आ रहा, रेड बार्स बनते हैं फॉलो थ्रू नहीं आ रहा। अभी यहाँ पर क्या हुआ है, सबसे बड़ा रेड बार बना है। अगर पिछले एक महीने के अंदर, इसको नहीं देखते अभी, पिछले एक महीने के अंदर अगर हम देखते हैं तो this is the biggest red bar जो अभी तक बना है। अब हमें देखना है कि यार इसके नीचे कोई फॉलो थ्रू आता ही नहीं आता, राइट। और ये डेली चार्ट है गाइस, और ट्वेंटी थर्ड को भैया है हमारा बजट, ठीक है जी। तो उस दिन एक्सपेक्टेड है एक बड़ी मूवमेंट होगी प्राइस के अंदर। अब लोग मेरे से सवाल पूछेंगे कि सर ये बड़ी मूवमेंट पे क्या करना चाहिए, क्या trading बंद कर देनी चाहिए, दिस एंड दैट। मैं ये चीज़ बोलता हूँ, trading बंद करने से कुछ नहीं होगा।
आपको अपनी मनी मैनेजमेंट को थोड़ा सा ठीक करना पड़ेगा। जैसे मैंने मैंने आप लोगों को अभी थोड़े दिन पहले अपने लाइव जो मैं trading में आप लोगों के साथ आता था स्ट्रीम पे, मैंने आपको बताया था कि मेरे अराउंड पंद्रह से सत्रह पोजीशंस ओपन थी स्विंग trading की। मैंने सारे के सारे क्लोज कर दी हैं मेजर पोजीशंस। कुछ पोजीशंस में बहुत छोटी क्वांटिटी के अंदर मैंने स्टॉक्स रखे हुए हैं। अगर मुझे उनमें मौका मिला फॉर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग तो मैं करूँगा उसके अंदर, ठीक है। मतलब वो एडिशंस हो जाएंगे मेरे और कुछ नहीं है। आ, नहीं तो अगर लगेगा निकालना तो मैं निकाल दूंगा, बट इन सब चीज़ों से ना मेरे को कुछ इम्पैक्ट नहीं होगा मेरे पैनल पे बहुत नेक्स्ट लेवल, तो उतना मैंने रखा हुआ है, बट मेजरली सब निकाल दिया। तो यहाँ पर क्या है, रिस्क बिल्कुल चेक में कर लिया, ठीक है, रिस्क बिल्कुल चेक में है। तो अब अगर अपॉर्चुनिटी मिलती है तो डेफिनेटली दोबारा लेंगे, राइट। सो नाउ अब एक काम करते हैं, आ जाते हैं हम लोग अपने एनालिसिस पे। तो सबसे पहले गाइस एक घंटे के चार्ट पे आते हैं। एक घंटे के चार्ट पे एक बार देखते हैं कोई ट्रेंड लाइन तो नहीं आ रही है, तो यहाँ से देख लेते हैं गाइस, यहाँ से लास्ट टच को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर गाइस एक ट्रेंड लाइन आ रही है, ओके। तो ये ट्रेंड लाइन ट्वेंटी फोर्थ जून के लो से है और एक डबल हमेशा ड्रॉ करिए जिससे आपको एक काइंड ऑफ जोन मिल जाए। तो अब देखिए अब यहाँ पर क्या सीन है, इस दिन का फिफ्टी परसेंट भी हम लोग मार्क कर लेते हैं यार। तो ना अपने पास क्या होगा, ये एरिया मिल जाएगा कि इस एरिया के नीचे ना आपने मोस्टली सेलिंग ही करनी है। ये देख रहे हैं, ये जो एरिया है इसको हम पकड़ लेते हैं और इसको गाइस हम रेड कर देते हैं, ठीक है जी, इसको हमने रेड कर दिया है। तो अब आप देखिए, अब यहाँ पर कुछ भी होगा ना, ये भली ये, ये क्या है, ये प्रीवियस डे लो है, अब ये वो लो है ये वाला, ठीक है। तो प्राइस क्या कर रही है यहाँ पर, मैचिंग लोज काइंड ऑफ बनाने की कोशिश कर रही है। अब अगर इधर से एक कोई वीक बाइंग आती है और रिजेक्शन होता है तो बहुत अच्छा सेल बनेगा, एटलीस्ट यहाँ तक का, okay, twenty four three sixty. And it's okay यार, अगर सेलिंग आती है बहुत बढ़िया हो जाएगा, उल्टा मार्केट के लिए बहुत अच्छा हो जाएगा, क्योंकि मार्केट हमेशा ऐसे ऊपर जाती है, ठीक है। अगर ये आएगा ही नहीं तो ये सेकेंडरी ट्रेंड नहीं आएगा तो प्राइमरी कैसे जाएगा, ओके। तो वो आना ज़रूरी है, ओके। तो ये इसको आने तो कोई टेंशन नहीं है, आता तो बहुत बढ़िया है, हमें तो दोनों तरफ ट्रेड करना है, कहीं भी मार्केट अपने को मूव दे अपन रेडी हैं, कोई टेंशन नहीं है, कोई डरने की ज़रूरत नहीं है मार्केट से, बस अपनी पोजीशन का ध्यान रख लो और यू आर ऑल सेट। अब यहाँ पर तो कोई भी पुल बैक्स यार सिक्स हंड्रेड तक अगर आते हैं, ट्वेंटी फोर सिक्स हंड्रेड तक, तो आई फील वहाँ पर एक शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी बनाई जा सकती है। एंड टारगेट क्या करेगा, सबसे पहले ये इस लो को चेक करेगा, उसके बाद जहाँ पर प्राइस ने एक्चुअली फर्स्ट सपोर्ट लिया है वो है ट्वेंटी फोर टू हंड्रेड, और ये ऊपर का अगर एरिया लोगे तो ट्वेंटी फोर टू फिफ्टी, तो ये एरिया पहला टारगेट होना चाहिए। तो एटलीस्ट आप लेके चलो यहाँ से ड्रॉप आ सकता है कम से कम, आ, अगर सिक्स हंड्रेड से अपने को अपॉर्चुनिटी मिलती है तो एटलीस्ट यहाँ पर अपने को ड्रॉप मिल सकता है तीन सौ साढ़े तीन सौ पॉइंट का ड्रॉप, ओके। और अगर कोई गैप डाउन होता है, कुछ होता है तो, तो देखो क्लियर है कि हमें नीचे जाना है, तो वहाँ पर फिर हम एक छोटा मोटा पुल बैक की वेट करेंगे and then we gonna plan our move on to the down side, ठीक है। तो प्लान बिल्कुल क्लियर है, इसमें कोई नो इफ एंड बट नहीं है, राइट।
ओके, सो नाउ अब अगली चीज़ समझते हैं। अब हम लोग क्या करते हैं, पंद्रह मिनट पे आ जाते हैं। पंद्रह मिनट पे ना और चीज़ों को समझने की कोशिश करते हैं कि यार मार्केट और क्या कह रही है, क्या और कुछ भी पॉसिबिलिटीज़ हैं भाई यहाँ पर। तो यहाँ पर जैसे मैंने ब्रैकेट ड्रॉ किया क्योंकि फिफ्टी परसेंट था, राइट। अब लेफ्ट पे देखते हैं। लेफ्ट पे अगर आप देखेंगे प्राइस ने क्या किया है, मैं एक बार आपको दिखाता हूँ यहाँ पर। यहाँ देखिए आप इस जोन के पास, ये भी नहीं है एक्चुअली, एक सेकेंड, हाँ, इस जोन के पास अगर आप देखेंगे प्राइस ने यहाँ पर क्या किया है गाइस, यहाँ पर प्राइस ने क्लियरली इस जोन के अंदर टाइम स्पेंड किया, एक ब्रेकआउट दिया, वापस इस जोन के अंदर आ गई। तो इतना तो क्लियर है कि जो हमने ये सोचा हुआ है ना ये कि प्राइस जब तक इसको क्रॉस नहीं करेगी, जब तक प्राइस क्या है एक सेलिंग जोन में है। अब मैं इतना एक्सपेक्ट नहीं कर रहा कि प्राइस सेवन हंड्रेड तक मूव दे दे, मैं इतना एक्सपेक्ट कर रहा हूँ अगर प्राइस यहाँ तक भी मूव देती है तो भी हम सेलिंग प्लान करेंगे। कोई गैप डाउन होता है तो पुल बैक पे सेलिंग प्लान करेंगे, ठीक है। अब स्ट्रक्चर तभी चेंज होगा जब प्राइस ऊपर आएगी, रुकेगी एंड देन निकलेगी, तब फिर दोबारा से structure is ready to go back to the all time high, ठीक है। तो आई होप आपको एक हिसाब समझ में आ गया कि आपको nifty को देखना कैसे है, ठीक है। अब आ जाते हैं गाइस हम लोग banknifty पे। banknifty की भी डेली चार्ट पे जाते हैं। तो banknifty में क्या सीन है यार, banknifty में अगर आप देखोगे banknifty एक रेंज के अंदर आ रही है, ये आप देखिए banknifty एक टाइट रेंज के अंदर आ रही है, तो इसका मतलब एक ना एक तरफ क्या होने वाला है, या तो एक्सपेंशन होगा आ, किसी ना एक, या तो अप साइड पे डाउन साइड पे। ओके, अब आ जाते हैं हम लोग चार घंटे के चार्ट पे, चार सॉरी एक घंटे के चार्ट पे। एक घंटे के चार्ट पे हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले ये हमारा ऑल टाइम हाई पे ही है market, right, all time high पे है। तो ये जो रेंज है ये आप देख सकते हैं, यहाँ पर एक रेंज बन रही है। यहाँ पर प्राइस क्या कर रही है, एक रेंज बनाने की कोशिश कर रही है। इस रेंज के यहाँ पर नीचे जाने की कोशिश की, इस रेंज के नीचे जाने की कोशिश की, एक पुल बैक आया और एकदम से पुल बैक ऊपर आ गया। बेसिकली ये रेंज ही खत्म कर दी, दोबारा मार्केट ऊपर आ गई तो ट्रैप बना दिया यहाँ पर। तो जिन लोगों ने यहाँ पर शॉर्ट किया था without waiting for a pull back, उन लोगों का यहाँ पर कट गया। फिर यहाँ पर फिर ब्रेकआउट ट्रेडर्स का कट गया, फिर कट गया, फिर मार्केट क्या कर रही है, एक रेंज के अंदर ही ट्रैवल कर रही है। तो अब अब कल क्या होगा, कल अगर एक ब्रेकडाउन होता है तो wait for a pull back and then continuation. तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग सेल प्लान करेंगे, इतना तो क्लियर हो गया। और गाइज यहाँ पर रेजिस्टेंस आ रहा है, ये देखिए ये रेजिस्टेंस है पूरा। और प्राइस क्या करती है, अगर आप दोबारा इसको चेक नहीं करती है और यहाँ से घूम के नीचे निकलती है तो यहाँ पर भी एक सेल पोजीशन बनाई जा सकती है और यहाँ पर भी दोबारा एडिशन किया जा सकता है। और अगर गैप डाउन होता है या कुछ ऐसा चीज़ होती है तो, तो अपना क्लियर है ही। Pull back is important, that is the only solution, ठीक है। तो अभी क्या है, अभी एक ट्रेंड आएगा तो जो डायरेक्शनलेस ट्रेडर्स है ना उनको एडजस्टमेंट्स करने पड़ेंगे अपने स्ट्रैडल्स पे, स्ट्रैंगल्स पे, सब अभी होगा, देखिएगा आप। अभी तक उनका, उनको मज़ा आ रहा था, एक एज बेच के बैठे थे, अब एक ना एक तरफ मार्केट फटेगी, चांसेस है नीचे की साइड पे फटना चाहिए बिकॉज अपर साइड पे market even after gap up sustain नहीं कर पा रही है, ठीक है। मार्केट ऊपर जाती है, बड़े बार्स बनते हैं, सस्टेन ही नहीं कर पा रही है, और डाउन पे एक बार यहाँ पर सस्टेन नहीं कर पाई है। आई थिंक अगर दोबारा से चेक होता है तो एक मूव आना चाहिए।
ओके, तो अब रेडी रहिएगा। टारगेट्स क्या रहेंगे? टारगेट्स गाइस, जो मुझे फर्स्ट टारगेट दिखाई देता है वो आता है इस जोन के पास, इस जोन के पास, ये जोन देख रहे हो आप, ये, ये जो जोन है ना, ये, ये फर्स्ट टारगेट है। ये आपका आता है अराउंड fifty one, one fifty, two hundred. तो पहला टारगेट आपका आता है फिफ्टी वन टू हंड्रेड से लेके टू फिफ्टी, ये फर्स्ट टारगेट। तो ऑलमोस्ट आप ले लो हज़ार पॉइंट का एक अच्छा मूव आ सकता है, और अपना बजट तो है ही, तो वैसे भी ये मूव लगता है कि आ ही जाएगा तब तक। तो ये करेक्शन ठीक है यार, इतना नेसेसरी है। और इसमें अपने को अच्छे स्टॉक्स में कुछ करेक्शन मिल जाए, जैसे आ, कुछ मल्टी ईयर ब्रेकआउट स्टॉक्स हैं जो लेट्स से ऐसे यहाँ पर आ गए हैं, बिल्कुल इधर है वो, और नेकलाइन यहाँ पर है। अगर इस करेक्शन में यार अपने को यहाँ पर रीटेस्ट मिल जाए तो मज़ा आ जाए ना। जो लोग एक्साइटेड होकर यहाँ पर घुस गए हैं वो यहाँ इनका पेशेंस लूज हो जाएगा, यहाँ पर इकट जाएंगे। इधर इधर अपने को अगर एंट्री मिल जाए और ये दोबारा ऊपर निकलता है तो बहुत सही सीन हो जाएगा। और अगर नीचे भी आता है तो स्टॉप लॉस बहुत छोटा है, तो कोई टेंशन नहीं, ठीक है। तो विन विन सिचुएशन हमारे लिए, तो उस तरीके से हम लोग प्लान कर सकते हैं। तो एक बार पंद्रह मिनट के चार्ट पे देख लेते हैं, पंद्रह, एक बार मैं एक घंटे के चार्ट पे कोई ट्रेंड लाइन देख लेता हूँ। Is there any trend line? As such कोई ट्रेंड लाइन नहीं है। ओके, एज सच कोई ट्रेंड लाइन नहीं है। अगर हम ऐसे ड्रॉ करें ट्रेंड लाइन्स को तो ठीक है, तो आती है। हाँ, यहाँ आप ड्रॉ कर सकते हैं ट्रेंड लाइन, ये देखिए ये ट्रेंड लाइन है। तो बेसिकली अगर ये ब्रेक होता है, वो ब्रेक सेम सिमिलर हो रहा है सब कुछ, तो अगर ये ब्रेक होता है ये एरिया अराउंड फिफ्टी टू थाउजेंड के पास ब्रेक होता है तो एक फॉल आ सकता है, ठीक है। कम से कम सात सौ आठ सौ पॉइंट का फॉल यहाँ पर कार्ड्स पे है, ठीक है जी। और अगर चलो सात सौ आठ सौ पॉइंट ऐसे too big target for you, तो पहला टारगेट फिफ्टी वन एट हंड्रेड है, फिफ्टी वन सिक्स हंड्रेड है, उसके बाद ये फिफ्टी वन टू हंड्रेड का टारगेट। तो ये तीन टारगेट्स हैं अपने पास। अगर आप हज़ार पॉइंट नहीं देखना चाहते, पहले सौ दो सौ पॉइंट ही देखना चाहते हो तो वो भी है अपने पास। डायरेक्शन नीचे है, प्रेशर नीचे साइड पे, तो हम वहीं पर प्ले करेंगे। ओके, तो अब एक काम करते हैं गाइस, पंद्रह मिनट के चार्ट पे भी सारी चीज़ें क्लियर हो गई हैं। ये ट्रेंड लाइन है, इसके नीचे ब्रेक आएगा तो अपन ट्रेड लेंगे, ठीक है। और पुल बैक आ जाए तो उससे बेस्ट कुछ भी नहीं है, तो उसके लिए हम रेडी रहेंगे एंड उसको हम ट्रेड करेंगे। क्लियर है इतनी बात? और क्लियरली अगर हम इंडिया विक्स देखेंगे, इंडिया विक्स का डेली चार्ट अगर हम देखें तो देखिए काइंड ऑफ डब्ल्यू पैटर्न बना के देखो राइज करने की कोशिश कर रहा है यहाँ पर। ये आप देखिए इलेक्शंस के बाद यहाँ पर कुछ राइज करने की कोशिश है। अब आई थिंक थोड़ा बहुत राइज आना चाहिए, उसके बाद फिर वापस से नीचे आना चाहिए। तो जो छोटा मोटा वॉलेटिलिटी यहाँ पर आएगी उसको हम आ, उसका फ़ायदा उठाने की कोशिश करेंगे। फॉल आता है तो this should be a good opportunity to buy, unless until वो फॉल एक्चुअली जेन्युइन रहता है और वहाँ पर अपॉर्चुनिटी या पुल बैक्स नहीं मिलते हैं, तब बात अलग हो जाएगी, ठीक है। तो चलो अब आ जाते हैं गाइज अपने कुछ स्टॉक्स के ऊपर। सो ट्रेडर्स, अब हम कुछ स्विंग trading स्टॉक्स के बारे में बात करते हैं। सो ट्रेडर्स, जो सबसे पहला स्टॉक है वो है हमारा इमामी लिमिटेड। अब इमामी लिमिटेड क्यों हमारी लिस्ट के अंदर आया है, लेट्स अंडरस्टैंड दैट। देखिए इमामी के अंदर अगर आप अंडरस्टैंड करेंगे यहाँ पर बेसिकली क्या हुआ है, देयर इज़ अ, यहाँ पर एक ब्रेकआउट हुआ है, उसके बाद दोबारा से प्राइस ने इसको रीटेस्ट किया। अब दोबारा से जिस लेवल के पास एक काइंड ऑफ फेलियर होता है प्राइस उधर ही घूम रही है। तो ये जो सारा एरिया है ना, this area, this whole area, this is a buying zone. तो अगर प्राइस यहाँ पर एक ड्रॉप देती है और इस एरिया को रिस्पेक्ट करती है तो एक बहुत अच्छा ट्रेंड शुरू हो सकता है। एंड अगर आप कंज्यूमर स्टॉक्स देखेंगे जैसे कि ब्रिटानिया हो गया, आपका डाबर हो गया, और उसके बाद आपका डाबर हो गया, एंड देन कोलगेट हो गया, ओके। तो ये जो सारे इस टाइप के और स्टॉक्स हैं ना, किसी ने ब्रेकआउट दे दिया है, कोई रिवर्सल लेके नीचे आ रहा है ब्रेकआउट के पास जहाँ से ब्रेकआउट हुआ था, तो बेसिकली बहुत इंपॉर्टेंट जोन्स में और यहाँ पर अपॉर्चुनिटीज़ अराइज हो सकती हैं काफ़ी अच्छी बाइंग की। देखिए अभी आ रहा है बजट, आप में से शायद बहुत लोग होंगे जो जिन्होंने शायद अभी तक ना ही रेल में पैसे कमाए, ना ही आम, आपका शुगर में पैसे कमाए या और किसी में नहीं कमाए, अभी आपको शायद पैसे कमाने हैं। तो I think this is the wrong time to expect a big move in swing trading stocks. मुझे लगता है कि जैसी वॉलेटिलिटी निकलेगी ना, यहाँ पर एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी बनेगी। तो आज जितने भी स्टॉक्स हैं मोस्टली सारे के सारे इसी टाइप के हैं जो एक वापस से अपॉर्चुनिटी देने को रेडी हो रहे हैं, तो आपको उसके लिए अलर्ट रहना पड़ेगा। ओके, जैसे अभी आपके आईटी स्टॉक्स जो हैं वो थोड़े से भागे हुए हैं, अगर उनमें पुल बैक आता है तो वो भी एक लिस्ट में आने वाले हैं। जैसे कि टीसीएस 4000 का लेवल बहुत ज़्यादा उमदा है, तो अगर मार्केट गिरती है तो आई थिंक यहाँ पर एक अपॉर्चुनिटी आएगी। तो अभी हम बात करते हैं इमामी की। तो यहाँ क्या सीन है गाइस, यहाँ पर एक अच्छा खासा आप देख सकते हैं राउंडिंग बॉटम बना, उसके बाद यहाँ पर एक बेस बना के प्राइस ऊपर जाने की कोशिश कर रही है। तो अगर प्राइस दोबारा से अपने को यहाँ पर कहीं मिलती है तो यहाँ पर एक बाइंग की जा सकती है एंड एक बड़ी ग्रीन कैंडल बनती है तो वहाँ पर दोबारा ऐड किया जा सकता है। तो मोस्ट प्रोबेबली ये बजट के बाद थोड़ा सा प्राइस स्टे करेगी और अगर मार्केट फॉल नहीं करती है, एंड जो मैंने अभी आपको बताया एनालिसिस में कि जब भी वीकली पे या फिर डेली पे एक रेड बार बन रहा है तो उसके नीचे कंटिन्यूएशन नहीं हो रही, अगर वो चीज़ नहीं होती है तो चांसेस हैं कि डिप के बाद ये सेक्टर फिर भागने लग जाएगा ऊपर। ओके, अपनी ट्रैजेक्टरी अपसाइड की दोबारा से चालू कर देगा। तो ये तो हो गया गाइज इमामी। एंड इमामी में जो आपकी एंट्री प्राइस है, एंट्री प्राइस आपकी 800 से लेके 760 के बीच में आपकी एंट्रीज हैं, तो आप उसके हिसाब से प्लान करिएगा। एसएल जो रहेगा गाइज ये 720 का रहेगा आपका यहाँ पर। एंड टारगेट्स आप यहाँ पर आप बड़ा टारगेट्स एक्सपेक्ट करना, बिकॉज ये इम्पैक्ट कैंडल्स हैं, उसके बाद प्राइस घूम रही है, अभी इवेंट आ गया तो प्राइस घूम रही है, अब दोबारा से एक ऐसी इम्पैक्ट कैंडल आएगी एंड देन दोबारा hundred two hundred pointer move आएगा यहाँ पर। Okay, so now next stock कौन सा है गाइस हमारा, नेक्स्ट इसको देखते हैं। अगर आप इसको देखेंगे, इसमें हमारा प्रोप्राइटरी चार्ट पैटर्न बन रहा है, बहुत बढ़िया ब्रेकआउट हो रहा है, सब कुछ बहुत सुपर है इसके अंदर। तो यहाँ प्लान क्या है अपना, देखिए सबसे पहली चीज़ प्राइस ने यहाँ पर क्या किया है, अंडरस्टैंड दिस, यहाँ पर रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस, यहाँ रेजिस्टेंस, दोबारा इधर क्रॉस करने की कोशिश की रेजिस्टेंस, इधर डराने की कोशिश की, देन एकदम से यहाँ पर बार बन गया और फाइनली यहाँ पर एक क्लोज दे दिया, बहुत बढ़िया, जो कि यहाँ पर कहीं पर भी नहीं हुआ था। तो एक पॉजिटिव है प्राइस के लिए।
अभी बजट आ रहा है तो अभी हम यहाँ पर प्लानिंग कैसे कर सकते हैं, जनरली प्लानिंग कैसे होती है, आप यहाँ पर कुछ क्वांटिटी उठाइए, ट्वेंटी थर्टी जो आप कंफर्टेबल हैं वो उठाइए। स्टॉप लॉस आपका ये फिक्स रहेगा 116 का, ठीक है। तो आप अगर देखेंगे यहाँ पर कुछ कुल मिला के कुछ एक बारह तेरह पॉइंट या चौदह पॉइंट का आपका एसएल रहने वाला है यहाँ पर। तो आप कुछ क्वांटिटी यहाँ पर उठाएंगे, ओके, लेट्स से फोर्टी परसेंट आप यहाँ उठाते हैं। अगर गाइज यहाँ कोई पुल बैक आता है और यहाँ से दोबारा घूमने लग जाता है, बेसिकली ये जो रिजेक्शन हुआ है ना, नीचे प्राइस नहीं जाती और यहाँ से मान लो हैमर बन रहा है, कुछ बन रहा है, कुछ भी यहाँ पर रिजेक्शन हो रहा है, तो इधर आप एडिशंस कर सकते हैं, ओके। और जब भी ब्रेकआउट ऊपर यहाँ ब्रेकआउट देता है तब कुछ एडिशन कर सकते हो। तो लेट्स से फोर्टी परसेंट यहाँ, तीस परसेंट यहाँ पर, और लेट्स से आपका तीस परसेंट यहाँ पर, तो ऐसे करके ना आपका बाइफर्केशन हो जाएगा, आपको डिफरेंट प्राइसेस मिल जाएगी, आपका एवरेज डाउन हो जाएगा, बट आपका स्टॉप लॉस जो है वो सिमिलर रहेगा। तो एक क्वांटिटी सेलेक्ट कर लीजिएगा, वो कुछ भी हो, आपको लॉस फिक्स करना पड़ेगा, दस हज़ार का लॉस लेना है, दो हज़ार का लेना है, पाँच हज़ार का लेना है, whatever the loss is fix it, तो आपको क्लियर हो जाएगा कि आपको क्या करना है। तो इस तरीके से आप स्विंग trading में घुसा करिए, आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा, ओके। सो नाउ और टारगेट्स जो हैं यार, टारगेट्स अगर हम कैलकुलेशन करें यहाँ पर, टारगेट्स गाइस कम से कम यहाँ पर चालीस पॉइंट प्लस आएंगे यहाँ से, तो आप लेके चलिए वन सिक्सटी, वन सेवेंटी के टारगेट्स आने वाले हैं, तो इसलिए आप इसमें बैठ सकते हैं, ओके। ओके नाउ तो नेक्स्ट स्टॉक गाइस है हमारा H B L power. Similar pattern है बट एक चेंज है, सिमिलर पैटर्न है बट एक चेंज है। क्या चेंज है? Resistance, resistance, breakout, gap up, okay. बहुत लोग समझ ही नहीं पाते, उनको लगता है गैप अप पे भी बाय करना है। नहीं भाई, प्राइस आपके आसपास होनी चाहिए तभी बाइंग करो। ओवर गैप अप हो गया तो नहीं करना कुछ भी। प्राइस क्या कर रही है, वापस नीचे आ रही है। कहाँ है प्राइस अभी? जहाँ से ब्रेकआउट लिया है वहाँ पर है, ठीक है। अब हमें क्या देखना है, अब हमें ऑब्जर्व करना है इधर प्राइस क्या करती है, टिकती है क्या, इस लेवल को भी तोड़ देती नीचे यहाँ तक आ जाती है तो, तो कुछ नहीं करना है, तो, तो ऑफ ही हो गया ट्रेड इसमें, ओके। बट अगर इसको नहीं तोड़ती, इसको नहीं तोड़ती, यहीं पर घूमती रहती है, बजट वाले वॉलेटिलिटी में भी नहीं टूटती नीचे, और उसके बाद एक ग्रीन कैंडल बन जाती है यहाँ पर, तो भैया जी आप करेंगे बाय। यहाँ पर आपका जो स्टॉप लॉस है ना 550 का, ये फिक्स स्टॉप लॉस है आपका, ओके, स्टॉप लॉस फिक्स्ड है। आप एंट्री यहाँ लो, यहाँ लो, कहीं पर भी लो, this is your fix stop loss. तो आपने क्या प्लानिंग करनी है, आपने इस जोन के अंदर अपने एडिशंस बनाने हैं अगर आपको मौका मिले तो। और मौका आपको कब अच्छा दिखाई देगा, जब कुछ इस टाइप का बार यहाँ पर बनेगा, ये आपको क्लियर करेगा कि हाँ मार्केट ने ऊपर जाना है और एक, एक पुल बैक था और ज़्यादा कुछ नहीं था। तो अगर आप इधर देखेंगे भी, इधर वॉल्यूम लो हो रही है, आप देख सकते हैं, तो उसका मतलब या तो यहाँ पर कोई प्रॉफिट बुकिंग हुई है, कुछ हुआ है, जो लोग यहाँ ट्रैप थे, यहाँ थे, यहाँ थे, इन्होंने यहाँ प्रॉफिट बुकिंग की है, और आ, या फिर ये इवेंट से पहले यहाँ पर पोजीशंस निकाली गई हैं, कोई profits, whatever it is, जो भी रीजंस बतेरे हो सकते हैं, उसके लिए हम उसके पीछे नहीं भागते हैं। बट ये एरिया बहुत गोल्डन है, यहाँ पर हम लोग वेट करेंगे। और आज जितने भी स्टॉक्स हैं सारे वेटिंग वाले हैं, सब में वेट करना होगा for the right opportunity, enter करना है, स्टॉप लॉस फिक्स रखना है, एंड टारगेट आप देख सकते हैं बहुत बेहतरीन और उमदा टारगेट यहाँ पर आने वाला है, और ऑलमोस्ट two hundred two fifty point plus का ऊपर टारगेट आएगा। तो स्विंग, ये स्विंग trading नहीं है, थोड़ा सा हल्का सा लंबी इन्वेस्टिंग भी इसमें की जा सकती है, बट आपको यहाँ पर देखना पड़ेगा इस एरिया पे। And guys I am not SEBI registered, तो मेरी जो भी एडवाइसेज हैं पिंच ऑफ सॉल्ट के की तरह लीजिए एंड अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से ज़रूर एक बार कंसल्ट कर लेना, जिससे आप लोगों को एक बेहतरीन राय और मिल सके। ओके, मैं अपना होमवर्क आपके साथ शेयर कर रहा हूँ तो उसको उसी तरीके से लीजिए। सो नाउ नेक्स्ट स्टॉक है गाइज हमारा इंद्रप्रस्थ मेडिक। ओके, अब यहाँ देखते हैं यहाँ क्या हुआ है, लेट्स अंडरस्टैंड। वीकली पे आ जाते हैं और, और ढंग से समझ में आएगा। अब देखो यहाँ क्या हुआ है। अब यार देखो जनरली राउंडिंग बॉटम कैसे बनते हैं, प्राइस नीचे आती है धीरे धीरे धीरे, फिर ऊपर जाती है धीरे धीरे धीरे, और यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर वॉल्यूम धीरे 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 बढ़ती है। यहाँ पर ये प्रोसीजर हुआ ही नहीं है। यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर एक बारी में कैंडल ने सब कुछ निकाल दिया ऊपर, राइट। तो जाहिर सी बात है यहाँ प्रॉफिट बुकिंग आएगी, कुछ आएगा। अब क्या हो रहा है, अब ये लास्ट जो ब्रेकआउट है ना, इस कैंडल के ये सब चेक किए जा रहे हैं। तो मोस्ट प्रॉब्ली क्या होगा, प्राइस में भी यहाँ तक भी आए, इसको चेक करे, फिर ऊपर जाए। तो अब अपने को क्या करना है, अपने को ना ये जो जोन है ना, ये वाला, ये ये जो जोन है, यहाँ ऑब्जर्व करना है प्राइस को। तो बेसिकली आप ये लेके चलो, प्राइस है यहाँ पर वन टू हंड्रेड से लेके टू थर्टी, ये मतलब टू ट्वेंटी फाइव से लेके टू हंड्रेड, ये अपनी बड़ी गोल्डन प्राइस है जहाँ पर हमें क्या करना है, हमें नोट करना है कि प्राइस क्या कर रही है। वॉल्यूम लो है तो एक चीज़ तो क्लियर है कि कोई बहुत मेजर सेलिंग नहीं है। यहाँ पर वॉल्यूम हाई है जो कैंडल आई है अपनी, ठीक है। अब इधर हमें ऑब्जर्व करना है, अगर इधर अगर मार्केट ऊपर निकलती है तो इधर हम क्या करेंगे, एडिशंस करेंगे प्राइस के अंदर, और उसमें एक बारी में पैसे मत डालना, छोटा छोटा एडिशंस करना, देखना प्राइस क्या मूव कर रही है और फाइनल एक पोजीशन बनाना, ठीक है। क्योंकि अभी देखो समझो, मैं ये आपको क्यों समझा रहा हूँ, प्राइस दो सौ ढाई सौ परसेंट अप है दो हज़ार बीस से, आज नहीं तो कल एक करेक्शन आएगा। अब इस करेक्शन में आप किस तरीके से हैंडल करेंगे सिचुएशंस को, आपको यहाँ पर मनी मैनेजमेंट को एक देखना पड़ेगा कि मनी मैनेजमेंट में आप क्या करने वाले हैं, किस तरीके से उठाएंगे, क्या सौदा करेंगे। हमेशा सेम मार्केट नहीं चलती, आपको हमेशा दिमाग में एक पीछे एक ब्रेन रहता है जो आपको हमेशा तैयार रखता है कि जस्ट इन केस अगर कुछ हो गया तो तू क्या करेगा। तो वो यही चीज़ है, आपको प्रिपेयर्ड रहना है। अगर मौका मिला तो ठीक है, नहीं मिला तो कुछ नहीं करना, सिंपल। ओके, तो क्लियर हो गया ये। एंड टारगेट्स गाइज इसमें अच्छे आएंगे क्योंकि ये बड़े बार्स आ रहे हैं, तो आई फील कम से कम एक एटी नाइन्टी पॉइंट्स का टारगेट यहाँ पर अपना है, ठीक है। तो आप इसमें अलर्ट रहिएगा। अब नेक्स्ट स्टॉक जो हमारा है वो है ये ऑटो एंसिलरी है, ठीक है। इसको हर्क्यूलिस हॉइस्ट्स बोलते हैं, ये आई थिंक ऑटो एंसिलरी है जितना मुझे याद आ रहा है।
आई कैन बी रॉन्ग, एक बार आप चेक कर लीजिएगा। बहुत टाइम पहले मेरी एक स्टॉक लिस्ट में होता था ये स्टॉक। अब देखिए यहाँ पर क्या सीन है यार, ये एक ब्रेकआउट स्टॉक है, ओके। इसने पहले भी मल्टी ईयर ब्रेकआउट दिया हुआ है, उसके बाद दोबारा से इसने यहाँ पर अप्रैल में एक टॉप मारा था, फिर ब्रेकआउट दिया। अब आप यहाँ देख सकते हैं प्राइस क्या कर रही है, एक राउंडिंग बॉटम बना के ऊपर गई है, ओके। यहाँ पर फिर दोबारा एक कप एंड हैंडल बनाया, आप देख सकते हैं सुपर, बिल्कुल clean cup and handle, breakout दिया, वापस आ रही है नीचे, ओके। वॉल्यूम्स डिसेंट है, अभी कोई बहुत ज़्यादा नेक्स्ट लेवल वॉल्यूम्स नहीं है इस पर, तो मे बी एक छोटी मोटी प्रॉफिट बुकिंग है, कोई हैवी प्रॉफिट बुकिंग नहीं है कि एकदम से इतने बड़े बड़े बार्स आएँ। तो आई फील ये वाला जो लेवल है, ये 580, 550, 600 से लेके 550 का जो लेवल है ना, मैं दोबारा मार्क कर देता हूँ, 600 से लेके 550 का जो लेवल है, this is a golden area जहाँ पर प्राइस अपने को एक अपॉर्चुनिटी दे सकती है फॉर व्हाट, फॉर बाइंग। तो आप अलर्ट रहना यहाँ पर यार, यहाँ मिलेगी बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी एंड टारगेट्स फिर इसमें बहुत अच्छे वाले आने वाले हैं। तो एटलीस्ट आप लेके चलो, अगर यहाँ से टारगेट आता है तो 200 प्लस पॉइंट्स का टारगेट आएगा। स्टॉप लॉसेस बहुत छोटे रहने वाले हैं, मोस्टली 540, 500 के करीब का आपका, नहीं 500 भी नहीं, एक सेकंड, ये स्टॉप लॉस आएगा इस रेंज के पास अराउंड 520 के करीब आप एसएल रख लो अपना, ठीक है, एस एल फाइव ट्वेंटी का रख लो और इस जोन के पास अपने को एंट्री लेनी है तो डिसेंट है। Five twenty two five forty के बीच में अपना एस एल रख सकते हो। ये एक ऐसा एरिया है जहाँ पर प्राइस होल्ड कर रही है, तो अगर यहाँ पर होल्ड करके ऊपर निकल जाती है तो चांसेस है कि प्राइस यहाँ पर एक अच्छा खासा ब्रेकआउट दे देगी, ओके। तो ये हैं गाइस हमारे सारे के सारे stocks for the week and for the month, kind of आप कह लो कि जिनमें एक पुल बैक आ रहा है। अब ये बजट की जब सारी की सारी वॉलेटिलिटी निकल जाएगी उसके बाद अपने को एक और अच्छी पिक्चर पता चलेगी एंड तब और मज़ा आएगा, ठीक है। जब तक ये है, अगर यहाँ पर अपॉर्चुनिटी मिलती है तो मेक श्योर आप इसको इग्नोर ना करें। एंड जितने भी आपके आईटी शेयर्स हैं, मैं एक बार आपको यहाँ दिखा देता हूँ, जितने भी आईटी शेयर्स हैं, जैसे टेक महिंद्रा हो गया, एक सेकेंड, जैसे टेक महिंद्रा हो गया, आप यहाँ देखिए टेक महिंद्रा में ब्रेकआउट हुआ है अराउंड 24 जून को ब्रेकआउट हुआ था, ब्रेकआउट लेवल 1420 के करीब है, प्राइस अभी 1491 चल रही है। अगर दोबारा इन जोन्स जोन्स पे आती है तो यहाँ बाइंग करनी है। लोग पूछते हैं ना कि सर कब घुसें कब घुसें, ये है वो एरियाज जहाँ पर आपको एंट्री करनी है अगर प्राइस सपोर्ट करती है तो। ये क्या है इन्फोसिस, बड़े बड़े गैप अप्स हो रहे हैं, आप क्या है एंट्री करोगे? नहीं यार, सबसे पहले हम यहाँ देखेंगे यहाँ प्राइस क्या करती है, वापस आने दो, सात सत्रह सौ तीस, सत्रह सौ बीस, सत्रह सौ के लेवल पे आना तो फिर देखते हैं क्या करना है, ठीक है। उससे पहले कुछ हाथ पैर नहीं मारना। टी सी एस में क्या करना है, टी सी एस में आ, ये जो लेवल है ना, ये वाला, ये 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 एक सेकंड, ये ये जो लेवल है इसके पास प्राइस को आने दो, देखो यहाँ पर क्या करती है प्राइस, तब प्लान करेंगे। और ये जो है ना, ये ये यहाँ पर 50% आता है इस जोन के पास, तो ये जो मैंने जोन मार्क किया हुआ है, ठीक है ना, इसके पास ही 50% है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ऐसे करके ये सारे स्टॉक्स में आपके पास पुल बैक्स आ रहे हैं। तो इसमें एज सच कुछ नहीं है अभी, अभी इसके अंदर इतना कोई बड़ा ब्रेकआउट नहीं हुआ एच सी एल टेक के अंदर, ये अभी रेंज के अंदर ही है, आप कह सकते हैं, ठीक है। तो बाकी सब में ब्रेकआउट है, इसमें नहीं है अभी उतना। तो ये तीन स्टॉक्स में भी और ऐसे करके और सेक्टर्स में भी ब्रेकआउट्स हैं, तो आप सब देख सकते हो एक बार।
पुल बैक्स की वेट करो, अपॉर्चुनिटी की वेट करो, do not chase stocks. Okay, stocks आपके हिसाब से नहीं चलेंगे, मार्केट आपके हिसाब से नहीं चलेगी, आपको मार्केट के हिसाब से चलना पड़ेगा और मनी मैनेजमेंट को भी उसी के हिसाब से ही मैनेज करना पड़ेगा। Okay, so guys I hope this helps, आपको पसंद आया होगा। एंड मैं एक हफ्ते के लिए ब्रेक पे हूँ यार, बिकॉज मैंने आपको भी बताया, मैं मेरा एक इवेंट भी है मनी कंट्रोल पे, एंड, uh, हमारे कुछ कोर्सेज भी हैं जो थोड़ा सा कुछ उसमें चेंजेस ड्यू थे, तो आई थॉट एक हफ्ते का ब्रेक लिया जाए यहाँ पर, uh, तो मैं इसलिए ब्रेक ले रहा हूँ। ओके, एंड देन उसके बाद will start again on YouTube, तो आप लोगों के लिए वो तैयार रहेगा, तो डोंट वरी। एंड अगर ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। एंड जब भी आप इन्वेस्टिंग करें या कुछ भी करें तो गाइज एक बार अपना सेक्टोरल हीट मैप ज़रूर देखें, जिससे आपको एक आइडिया रहे कि मार्केट में कौन से सेक्टर्स भाग रहे हैं, कौन से कम हैं, क्या है क्या नहीं है, तो आप जाके देख सकते हैं। एंड अगर आपको हमारे, अ, डिस्कॉर्ड सर्वर में आना है तो आपको नीचे दिए गए, अ, अकाउंट से आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं, या फिर आप हमारा कोर्स परचेज़ कर सकते हैं, तो उसके बाद आप, आपको एक्सेस मिल जाएगा हमारे डिस्कॉर्ड सर्वर में, जहाँ पर डिस्कशंस होती हैं, बहुत मज़ा आता है, तो आप वो जाके देख सकते हैं और लर्निंग बहुत दबा के मिलती है। So I hope this helps. I will see you in the next one. Thank you for watching.